तो जैसे कि हम लोगों ने कल office expense का question पड़ा था इसको हम लोग आज desktop पर करेंगे तो desktop पर करने के लिए सबसे पहले हम tally erp9 को open कर लेंगे जहां पर हमारी tally erp9 है हम इसको क्या करेंगे open कर लेंगे तो जब तक हमारी tally erp9 open हो रही है तो सभी लोग मेरी चनल को like करें share करें comment करें और बेल आइकन बंदवाना ना भूले तो जैसी कि क्या है कि मैंने जो office expense का आप लोगों को बताया था तो उसका जो हमारा credit था तो वह हमारा cash गया था और इसके बाद क्या है जो हमारा office expense था तो यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले हम एकाउंटिंग बाउचर पर जाएंगे हम इसको open करेंगे अब हमें क्या करना है हमें office expense का करना है तो office expense का जो करना था हमें तो उसका पहले क्या है डेवेट क्या देखाई देरा है डेवेट हमारा question पर जाकर आप देखें अगर सब्सक्राइब लोग ने copy पर लिखा हुआ है तो आप इस पर जाकर देखें कि आकर का डेवेट है क्या तो डेवेट देखा आपने है कि आखरो देवेट हमारा क्या जाएगा office expense क्या जाएगा office expense तो यहां पर हम क्या करेंगे अल्टी के साथ लेजर बनाते हैं और ये हमारा चला जाएगा इंडारेक एक्सपेंस किस पर इंडारेक्ट ऐस्पेंस पर कि इंडारेक्ट एक्सपेंस और हम यहाँ पर हम पांच चार और डाल देंगे कितना ca. 5000 खर्च किया था तो 5000 रुपए डाल देंगे और नीचे जो है हमारा क्या आ गय करेड़िट तो नीचे क्या में था कैस है क्या था कैस तो यहाँ पर हम जा कर अपना जहाँ पर लीयाजर अपर ऐकाउंट लिखा दिया कैस तो आप देख रहे होंगे जो हमारा 5000 रुपए है यह हमारा कट चुका है तो यहां पर क्या है पहले हमारा कितना था हमारा था 82,000 कितना था 82,000 रुपए था जिस पर अभी हमारे पास पैसा बचा है कि एक कडोर 98,197.000 रुपए इंटर करेंगे तो आई होप सभी लोगों के यह इंटी ज्रुन पऽंद आये होंगे सभी लोग मेरे चैनल को लायक करें सेर करें कमिंट करें और नौन भूलें थैंक यू सो मच गाईज झाल झाल झाल